नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। दोस्तों आज है संडे और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि संडे को हम करते हैं क्यू एन ए सेशन, जिसमें EPFO से जुड़े सवालों के जवाब मैं आपको वीडियो के माध्यम से देता हूं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर पीएफ से जुड़े आपको कोई सवाल है तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अभी से कर दीजिए लाइक और चैनल को भी कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि EPFO से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। और आज के वीडियो का पहला सवाल है कि पीएफ अकाउंट में डेट ऑफ बर्थ गलत अपडेट है, कैसे चेंज करें? तो इस सवाल का जवाब यह है कि अगर आपके पीएफ अकाउंट में आपकी डेट ऑफ बर्थ गलत अपडेट है तो उस डेट ऑफ बर्थ को आप खुद ऑनलाइन भी सही कर सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ को सही करने की जो प्रोसेस है वो पूरी तरह से ऑनलाइन है। और आज की वीडियो का अगला सवाल है कि uan number एक्टिवेट किए बिना हम पीएफ अकाउंट में डेट ऑफ एग्जिट अपडेट कर सकते हैं या नहीं? तो इस सवाल का जवाब यह है कि अगर आपने अपना uan number एक्टिवेट नहीं किया है तो आप अपने पीएफ अकाउंट में डेट ऑफ एग्जिट को अपडेट नहीं कर सकते, क्योंकि जब तक uan number एक्टिवेट नहीं होता है तब तक हम अपने पीएफ अकाउंट में लॉगिन नहीं कर पाते हैं। और अगर पीएफ अकाउंट में लॉगिन ही नहीं कर पाएंगे तो आप भी सोचिए कि किस तरह से पीएफ अकाउंट में डेट ऑफ एग्जिट अपडेट होगी। और आज की वीडियो का अगला सवाल है, claim rejected, father name differs, इसका क्या सॉल्यूशन है? तो इस सवाल का जवाब देने से पहले तो मैं आपको बता दूं कि पीएफ का पैसा निकालने के लिए जो क्लेम हम करते हैं, कई बार वो क्लेम रिजेक्ट भी हो जाते हैं और क्लेम रिजेक्ट होने के कई सारे कारण हैं। उन्हीं में से एक कारण ये भी है कि claim rejected father name differs, यानी कि आपके पीएफ अकाउंट में आपके पिताजी का नाम गलत अपडेट है, इस कारण से आपके क्लेम को रिजेक्ट किया गया है। अब इसका सॉल्यूशन यह है कि आपको अपने पीएफ अकाउंट में फादर नेम को सही करवाना होगा, उसके बाद ही आप अपना पीएफ क्लेम कर सकते हैं और आपका क्लेम सेटल हो जाएगा। और आज की वीडियो का आखिरी सवाल है कि online uan number kaise pata kare। तो इस सवाल का जवाब देने से पहले तो मैं आपको बता दूं कि हर एक पीएफ मेंबर्स को uan number मिलता है, लेकिन अगर किसी पीएफ मेंबर्स को uan number नहीं मिला है तो वो पीएफ मेंबर्स अपना uan number खुद ऑनलाइन भी पता कर सकता है। अब पीएफ अकाउंट नंबर और आधार कार्ड नंबर के जरिए आप अपने uan number को खुद ऑनलाइन आसानी से पता कर सकते हैं। तो ये थे आज के वीडियो के सवाल और उनके जवाब। जैसा कि मैंने वीडियो के शुरू में आपको बताया कि पीएफ अकाउंट से जुड़े आपके भी कुछ ऐसे सवाल है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि EPFO से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी।